असलाम अलेकूम अज में लेके आई हूँ मुसंबी का जूस बनाने की रेसिपी जोके नेच्रल तरीके से हम घर में आसानी से बना सकते हैं जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ आप लोग विल्कुल इस तरीके से बनाईएगा अब ये देखें मैंने एक मुसंबी ली हूँ इसे बीच में से कट करके जो इसकी बीज है मैं इसे निकाल दूँगी और इसका ये पीछी ले पार्ट जो है इसका छिलका ये निकाल दूँगी इन सब को निकाल के मैं एकदम क्लियर कर लोगी बीज इसमें एक भी नहीं रहना चाहिए इससे मुसंबी में बहुत कड़वापन आजाता है तो ये उपर का पार्ट और उसकी बीज और छिलका ये सब निकाल के इसे मैं अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ आप लोग भी बिल्कुल इसी तरीके से करिएगा नहीं तो आपके जूस कड़वा बनके रेडी होगा और जरा भी अच्छा नहीं लगेगा तो अब मैं ये सब क्लीन कर ली हूँ देखे मैंने इन सब को अच्छे से कट करके बीज निकाली हूँ और ये छिलका निकालके इसे रख ली हूँ चलिए अब आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने एक मिकसर जार ली हूँ और सारी मुसंबी मिक्सर जार में मैं इन सब को डाल दूँगी और इन सब को डालने के बाद मैं इसमें दो कप पानी डालूँगी इसमें ज़्यादा पानी एड नहीं करना है बिल्कुल दो कप मैंने पानी डाल के इसे एड करी हूँ और इसे मैं mixer grinder में अच्छे से पीस लूँगी अब मैंने एक बावल ली हूँ बावल में एक चंणी ली हूँ उसमें मैं चंणी से यह juice को मैं छानूँगी और इसमें मैं इसे चमस की मदद से इसे लाते वे इसका रस निकालूँगी आप चाहें तो एक मलमल का कॉटन का कपड़ा उसमें भी डाल के उसे अच्छे से निचोर सकते हैं या तो आप इसमें चन्नी में डाल के इसे हाथों की मदद से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं आपकी जैसी मरजी इस तरीके से इसका रस निकल जाता है बिल्कुल नैच्रल तरीके से घर में आप बहुत आसानी से इसे बना सकते हो मार्किट से आपको लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी देखिए अब मैंने ये इस तरीके से निकाल दी हूँ बस ये इसका कुछ बचा है हिस्सा अब ये पूरा रस इसमें से अच्छे से निकल चुका है अब मैं इसमें दो से तीन टेवरी स्पुन मैं इसमें पिसी भी शक्र डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा लेमन भी एड़ कर सकते है बढ़ मुझे जरूरत महसूस नहीं हुई तो मैंने इस मैड नहीं करी हूँ आप लोग भी इस तरीके से ट्राय करिएगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरू करिएगा फिर मिलते हैं एक नही रेसिपी के साथ में जब तक अपना खयाल रखिएगा फियमानिल्ला